साथियों भारत की सक्ती इसकी विवित्ता में है हमारे देश में देखने के लिए बहुत कुछ है इसी को देखते हुए एजुकेशन मिनिस्ट्री ने युवा संगम नाम से एक बहतरीन पहल की है इस पहल का उदेश पीपल टू पीपल कनेक बढ़ाने के साथ ही देश के युवाओं को आपस में घुलने मिलने का मोका देना विविन राज्यों के उच्छ सिक्षा संसानों को इस से जोड़ा गया है युवा संगम में युवा दिशरे राज्यों के शहरों और घावों में जाते हैं उन्हें अलग अलग तरग के लोगों के साथ मिलने का मोका मिलता है युवा संगम के फर्स राउंड में लगवक बारा सु युवा देश के बाईस राज्यों का धोरा कर चुके हैं जो भी युवा इसका हिस्सा बने हैं वे अपने साथ ऐसी यादे लेकर वापिस लोट रहे हैं जो जीवन भर उनके रदे में बसी रहेगी हमने देखा हैं कि कई बड़ी कंपनियों के CEO बिजनेस लिडर्स उन्होंने बैग पैकर्स की तरह भारत में समय गुजा रहा है मैं जब दूसरे देशों के लिडर्स से मिलता हूँ तो कई बार वो भी बताते हैं वो अपनी युवावस्था में भारत घुमने के लिए गए थे हमारे भारत में इतना कुछ जानने और देखने के लिए हैं कि आपके उत्सुता हर बार बढ़ती ही जाएगी मुझे उमीद है कि इन रोमान्चक अनुभाओं को जानकर आप भी देश के अलग अलग हिस्सों की यात्रा के लिए जरूर प्रेरिक होंगे मेरे पहरे देशवाश्यों कुछ दिनों पहले ही मैं जपान में हिरोशिमा में था वहां मुझे हिरोशिमा पीस मेमोरियल मुजिम में जाने का अउसर मिला यह एक भाउक कर देने वला रूभ हो था जब हम इत्यास की आदाओं को संजोकर रखते हैं तो वह आने वाली पीजों की बहुत मदद करता है कई बार मुजिम में हमें नए सबग मिलते हैं तो कई बार हमें बहुत कुछ सिखने को मिलता है कुछ दिन पहले ही भारत में इंटरनेशनलन मुजियम एक्सपो का भी आविजन किया था इसमें दुनिया के बारा सो से अधीक मुजियम की विजहस्ताओं को दर्शाय रहा हमारे हाँ भारत में अलग अलग प्रकार के ऐसे कई मुजियम्स हैं जो हमारे अतीद से जुड़े अनेक पहलूओं को प्रदर्शित करते हैं जैसे गुरुग्राम में एक अनुखा संग्रहाल है मुजियो कैमेरा इसमें अठारा सो साट के बाद के आठ हजार से ज़्यादा कैमेरों का कलेक्शन मुजूद है पमिल्नाड के मुजियम और पॉसिबिलिटीज को हमारे दिव्यांग जनों को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है मुंबे का छत्रपती सिवाजी महाराज बास्तु संग्राल एक ऐसा मुजियम है जिसमें सत्तर हजार से भी अधिक चीज़े समर्प्षित की गई है साल 2010 में स्थापित इंडियन मेमरी प्रोजेक एक तरह का ओनलाइन मुजियम है इसे दुनिया भर से भेजी गई तस्वीरों और कहानियों के माध्यम से भारत के गवरोफशाल इतिहास की कड़ियों को जोड़ने में जुटा है विभाजन की विभीशिका से जुड़ी स्वूतियों को भी सामने राने का प्रयास किया गया है बीते वर्सों में भी हमने भारत में नए नए तरह के मुजियम और मेमोरियल बनते देखे हैं स्वादिन ता संग्राम में आदिवाजी भाई बहनों के युगदान को समर्पित दस नए मुजियम बनाए जा रहे हैं कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलो भी भारत गैलेरी हो क्या फिर जलिया वाला बाग मेमोरियल का पुनरुधार देश के सभी पूर्व प्रधान मंदियों को समर्पित प्येम मुजियम भी अदिल्ली की सोभा बढ़ा रहा है दिल्ली में ही नेशनल वार मेमोरियल और पुलिस मेमोरियल में हर रोज अनेकों लोग शहीदों को नमन करने आते हैं आतियासी की दान्डी आतरा को समर्पित दान्डी मेमोरियल हो या फिर स्टेची ओफ यूनिटी मुजियम खेर मुझे यहीं रुख जाना पड़ेगा क्योंकि देश भर में मुजियम की लिस्ट काफी लंबी है और पहली बार देश में सभी मुजियम की बारे में जरूरी जानकारियों को कमपैल भी किया गया है मुजियम किस थिम पर आधारीत है वहां किस तरग की वस्तियें रखी है वहां की कॉंटेक्ट डिटेल्स क्या है इस सब कुछ एक ओन्लाइन डारेक्टरी में समाहित है मेरा आपसा आग्रह है कि आपको जब भी मुका मिले अपने देश के इन मुजियम को देखने जरूर जाए अब वहां की आकरसक तश्विरों को हैस्टेग मुजियम मेमरीज पर सेर करना भी न भूले इससे अपनी बायभोव साली संस्कृते के साथ हम भारतियों का जुड़ाव और मजबुत होगा मेरे प्यारे देशवासियों हम सब ने एक कहावत कई बार सुनी होगी बार बार सुनी होगी बिन पानी सबसून बिना पानी जीवन पर संकर तो रहता ही है ज्यक्ति और देश का विकास भी ठप पड़ जाता है बविश की इसी चुनोंती को देखते हुए आज देश के हर जीले में 75 अमरुत सरोवरों का निर्मान किया जा रहा है हमारे अमरुत सरोवर इसलिए विशेस हैं क्योंकि ये आजहादी के अमरित काल में बन रहे हैं और इसमें लोगों का अमरित प्रयास लगा है आपको जानकर अच्छा लगेगा कि अब तक 50,000 से ज़्यादा अमरुत सरोवरों का निर्मान भी हो चुका है ये जल सवरक्षन के दिशा में बहुत बड़ा कदम है साथियों हम हर गर्मी में इसी तरह पानी से जुड़ी चुनोतियों के बारे में बात करते रहते हैं इस बार भी हम इस विशे को लेंगे लेकिन इस बार चर्चा करेंगे जल सवरक्षन से जुड़े स्टार्ट अप्स की एक स्टार्ट अप है फ्लॉक्स जैन यह start-up IOT enabled technique के जरिये water management के विकल्प देता है यह technology पानी के इस्तिमाल के patterns बताएगा और पानी के प्रभावी इस्तिमाल में मदद करेगा एक और start-up है live and sense यह artificial intelligence और machine learning पर आधारिक platform है इसकी मदद से water distribution की प्रभावी निगरानी की जा सकेगी इससे यह भी पता चल सकेगा कि कहां कितना पानी बरबाद हो रहा है एक और start-up है कुम्भी कागज एक कुम्भी कागज ऐसा विशह है मुझे पक्का विश्वास है आपको भी बहुत पसंद आएगा कुम्भी कागज start-up उसने एक विशेस काम सुरू किया है वे जल कुम्भी से कागज बनाने का काम कर रहे हैं यानि जो जल कुम्भी कभी जल स्त्रोतों के लिए एक समस्या समझी जाती थी उसी से अब कागज बनने लगा है साथियों कई युवा अगर innovation और technology के जेरिये काम कर रहे हैं तो कई युवा यसे भी हैं जो समाज को जागरुक करने के mission में भी लगे हुई हैं जैसे कि चतिसगड में बालो जिले की युवा हैं यहां के युवाओं ने पानी बचाने के लिए एक अभियान शुरू किया है यह घर घर जाकर लोगों को जल समरक्षन के लिए जागरुक करते हैं कहीं शादी ब्याज जासा कोई आयोजन होता है तो युवाओं का यह गरुप बहां जाकर पानी का दुरूप्योग कैसे रोका जा सकता है इसकी जानका दी देता है पानी के सदुप्योग से जुड़ा एक प्रेरक प्यास जारखन के खूंटी जिले में भी हो रहा है खूंटी में लोगों ने पानी के संकर से निपटे के लिए बोरी बांद का रस्ता निकाला है बोरी बांद से पानी कटा होने के कारण यहां साग सब्जियां भी पैता होने लगी है इससे लोगों की आवदनी भी बढ़ रही है और इलाके की जरुते भी पूरी हो रही है जन भागी दारी का कोई भी प्रयास कैसे कई बढ़लाओं को साथ लेकर आता है खूटी इसका एक आकरशक उधारन बन गया है मैं यहां के लोगों को इस प्रयास के लिए बहुत-बहुत-बधाई देता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियो उननीस सो पैसेट के युद्ध के समय हमारे पूरव प्रधान मंत्री लालबादूर सास्त्री जी ने जै जवान, जै किसान का नारा दिया था बाद में अटरल जी ने इसमें जै विज्ञान भी जोड़ दिया था कुछ वर्स पहले देश के विज्ञानी कों से बात करते हुए मैंने जै अनुसंधान की बात की थी मन की बात में आज बात एक ऐसे व्यक्ति की एक ऐसी सहुस्था की जो जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंदान इन चारों का ही प्रतिवीम है ये सज्जन है महराश्टर के स्रिमान स्रीवाजी शामराव डोले जी स्रीवाजी डोले नासिक जिले के छोटे से गाउं के रहने वाले हैं वो गरीब आदिवासी किसान परिवार से आते हैं और एक पुर्वसाइनिक भी है फोज में रहते हूं उन्होंने अपना जीवन देश के लिए लगाया रेटायर होने के बाद उन्होंने कुछ नया सिखने का फैसला किया और एग्रिकल्चर में डिप्लोमा किया यानि वो जय जवन से जय किसान के तरफ बढ़ चले अब हर पल उनकी कोशिज यही रहती है कि कैसे क्रिशिक शेत्र में अपना अधिक से अधिक योगदान दे अपने इस अभियान में सिवाजी डोले जी ने 20 लोगों के छोटी सी टीम मनाई और कुछ पूरु सहिनिकों को भी इसमें जोडा इसके बाद उनकी स्टीम ने वैंकटेश्वर कोपरेटिव पावर एंड एग्रो प्रोसेसिंग लिमेटेड नाम की एक सहकारी संस्ता का प्रभंदन अपने हाथ में ले लिया ये सहकारी संस्ता निश्क्रिय पड़ी थी जिसे रिवायू करने का बिड़ावुना ने उठाया देखते ही देखते आज बैंकटेश्वर कोपरेटिव का विस्तार कई जीलों में हो गया है आज ये टीम महाराष्ट और करनाटका में काम कर रही है इससे करीब अठारा हजार लोग जुड़े हैं जिनमें काफी संख्या में हमारे एक्स सर्विसमेन भी है नासिक के माले गाउं में इस टीम के सदत से पान सो एकर से ज्यादा जमीन में एग्रो फार्मिंग कर रहे हैं ये टीम जल्द सवरक्षन के लिए भी कई तालाब भी बनवाने में जुटी है खास बात यह है कि इन्होंने और्गेनिक फार्मिंग और डेरी भी शुरू की है अब इनके उगाये अंगुरों को यूरोप में भी एक्सपोर्ट किया जा रहा है इस टीम की जो दो बड़ी विशेश्था हैं जिसने मेरा ध्यान आकरसित किया है वो ये है जय विज्ञान और जय अनुसंधान इसके सदसे टेक्नोलोजी और मोडन एग्रो प्रैक्टिसिस का अधिक से अधिक उप्योग कर रहे हैं दूसरी विशेश्था यह है कि वे एक्सपोर्ट के लिए जरूरी कई तरह के सर्टिफिकेशन पर भी फोकस कर रहे हैं सहकार से समुरुद्धी की भावना के साथ काम कर रही इस टीम की मैं सरहाना करता हूँ इस प्रयास से ना सिर्फ बड़ी संख्या में लोगों का ससक्तिकन हुआ है बलकि आजी विका के अनेक साधन भी बने हैं मुझे उमीद है कि हप्रयास मन की बात के हर स्रोता को प्रेरित करेगा मेरे प्यारे देशवासियों आज 28 माई को महान स्वतंतरता सेनानी बीर सावर करजी की जेनती है उनके त्याग, साहस और संकल पसक्ति से जुड़ी गाथाए आज भी हम सब को प्रेरित करती है मैं वो दिन भूल नहीं सकता, जब मैंडमान में उस कोठी में गया था जहा वीर सावर कर ने काला पानी की सजा काड़ी थी वीर सावर कर का व्यत्तित्व द्रड़ता और विशालता से समाहित था उनके निर्भीक और स्वाविमानी स्वभाव को गुलामी की मानसिकता बिल्कुल भी रास नहीं आती थी स्वतंतरता अंदोलनी नहीं, सामाजिक समानता और सामाजिक न्याय के लिए भी वीर सावर करने जितना कुछ किया उसे आज भी याद किया जाता है साथियों, कुछ दिन बाद चार जून को संत कबिरदास जी की भी जेंती है कबिरदास जी ने जो मार्ख में दिखाया है, वो आज भी उतना ही प्रासंगी है कबिरदास जी कहते थे कबीरा कुमा एक हैं, पानी भरे अनेक बरतन में ही भेद हैं, पानी सब में एक, यानि कुए पर भरे भिन भिन तरह के लोग पानी भरने आए हैं, लेकिन कुवा किसी में भेद नहीं करता, पानी तो सभी बरतनों में एक ही होता है संत कबीर ने समाज को बांटने वाली हर कूपरथा का विरोत किया, समाज को जागरूत करने का प्रयास किया आज जब देश विख्सित होने के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है, तो हमें संत कबीर से प्रणा लेते हुए समाज को ससक्त करने के अपनी प्रयास और बढ़ाने चाहिए मेरे पैरे देश वासियो, अब मैं आपसे देश के एक ऐसी महान हस्ति के बारे में चर्चा करने जहां रहा हूँ, जिन्नोंने राजनीती और फिल्म जगत में अपनी अध्भूत प्रतिभा के बल पर अमिट छाप छोड़ी, इस महान हस्ति का नाम है एंटी रामाराओ, ज अपनी बहुमुखी प्रतिभा के बल पर वो ना सिर्फ तेलिकु सिनेमा के महानायक बने, बलकि उन्होंने करोडों लोगों का दिल भी जीता, क्या आपको मालू है कि उन्होंने तिन सो से अधिक फिल्मों में काम किया था, उन्होंने कई एतिहासिक पांत्रों को अपने अ NTR के एक्टिंग को लोगों ने इतना पसंद किया कि लोग उन्हें आज भी याद करते हैं, NTR ने सिनेमा जगत के साथ साथ राज निती में भी अपनी अलग पहचान बनाई थी, यहां भी उन्हें लोगों का भरकूर प्यार और आशिरवाद मिला, देश दुनिया में पहांजली अर्पित करता हूँ, मेरे पहरे देशवासियों, मन की बात में इस बार इतना ही, अगली बार कुछ नए विश्यों को इसाथ आपके बीच आऊंगा, तब तक कुछ इलाकों में गर्मी और ज़्यादा बढ़ चुकी होगी, कहीं कहीं पर बारिज भी शुरू हो देवी मनाएंगे, उसकी भी देश विदेश में तैयारिया चल रही है, आप इन तैयारियों के बारे में भी अपने मन की बात मुझे लिखते रहिए, किसी और विशे पर कोई और जानकरी अगर आपको मिलें, तो वो भी मुझे बताइएगा, मेरा प्यास ज़्यादा से ज बहुत बहुत धन्यवाद, अब मिलेंगे अगले महिले, तब तक के लिए मुझे बता देजिए, नमस्कार